तो गाइज अगर आपने भी Jio air fiber का न्यू कनेक्शन लिया है तो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने माई jio app को ओपन कर रखा है एंड यहाँ पे कुछ डिटेल्स है जो आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो यहाँ पे मेरे देख सकते हो फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का प्लान चल रहा है। अब इस वाले प्लान में आप लोगों को बहुत सारे जो है ओ टी टी ऐप्स मिल जाते हैं। सबसे पहले तो ये छः मंथ का प्लान है, देख सकते हो यहाँ पे। एंड यहाँ पे आप ऑलमोस्ट देख सकते हो बहुत सारे ओ टी टी मिल जाते हैं। ये सारे आपको ओ टी टी ऐप्स का सब्सक्रिप्शन मिल जाते हैं जो कि छः महीने तक यहाँ पर चलने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है वो आपको बता देता हूँ आपको। यहाँ पे आपको डेटा मिल रहा होगा, आप सोच रहे होंगे कि आपको बहुत लिमिटेड डेटा मिला है, बट ऐसा नहीं है। आपको पोस्टपेड कनेक्शन होता है, उसमें कुछ बिल साइकिल होता है, उसके अनुसार आपको यहाँ पे डेटा मिलता है, ठीक है। बाकी यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपका यहाँ पे दिन भर में कितना डेटा यूज हुआ है, तो ये आपको डेली यहाँ से चेक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर डेटा खत्म हो जाता है तो यहाँ से क्लिक करके आप जो है यहाँ पे डेटा ऐड भी कर सकते हो, यहाँ पे एक्स्ट्रा रिचार्ज कर सकते हो, डेटा ऐड ऑन जैसे होता है ना, वही चीज़ है इसमें भी, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप वाईफाई की सेटिंग्स चेंज कर सकते हो, password change कर सकते हो, आप इसका नेम वगैरह चेंज कर सकते हो एस एस I D का, तो ये चीज़ यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ नेम वगैरह एंड password वगैरह चेंज करने का ऑप्शन है, ठीक है। इसके साथ आपके यहाँ पे कितने सारे डिवाइसेस कनेक्टेड है, कितने सारे क्या है, उसको आप यहाँ से जो है वो ब्लॉक कर सकते हो, यहाँ से चेक कर सकते हो कितने सारे डिवाइसेस ऑनलाइन है, कितने सारे डिवाइसेस को आपने ब्लॉक किया है, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसी के साथ पेमेंट हिस्ट्री पे क्लिक करके देख सकते हो कितना आपने पेमेंट किया था लास्ट टाइम। तो यहाँ मैंने न्यू कनेक्शन लिया है तो मेरे को यहाँ पे पेमेंट करना पड़ा था इतना, एंड हज़ार रुपीज़ इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी पड़ा था जो कि एक्स्ट्रा आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे है। वैसे तो आपने जियो के air fiber connection के लिए पाँच हज़ार दो सौ चालीस रुपीज़ पेमेंट किया है, जिसमें आपका छः महीना तक कोई बिना किसी टेंशन के आराम से चलने वाला है। बट अगर फिर भी आप एडवांस में पेमेंट करना चाहते हो तो वो आप यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से क्लिक करके आप एडवांस में पेमेंट कर सकते हो आगे क्या, ठीक है। बाकी यहाँ पे कुछ ऑफर्स हैं, जैसे कि आप सिक्स मंथ का प्लान लेते हो आप वापस से तो आपको यहाँ पे पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिलेगा, एंड अगर आप यहाँ पे एक साल का लेते हो तो आपको थर्टी डेज एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। तो ये ऑफर वगैरह चलता रहता है यहाँ पे, तो आप चाहो तो पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ है। बाकी अगर आप सौ दो सौ रुपीज़ पाँच सौ रुपीज़ पेमेंट करना चाहते हो तो वो आप यहाँ पे करके मतलब पेमेंट कर सकते हो, ठीक है, जिससे कि आपका एक्स्ट्रा कुछ दिन यहाँ पे चल सकता है। तो ये चीज़ें हैं। तो मैंने आपको टोटल बता दिया कि Jio air fiber का सेटिंग वगैरह कुछ करना होगा तो आप यहाँ से कर सकते हो माई jio app से।